Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. So guys, NCERT का जो एट्थ क्लास का इंग्लिश बुक है सप्लीमेंट्री इंग्लिश, उसका जो सेकंड चैप्टर है चिल्ड्रन एट वर्क, उसका ये पार्ट टू है गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ कुछ पॉइंट्स हैं। यहाँ लिखा है कि Velu follows his friend through the crowded street, यानी कि जो वेलू नाम का लड़का है वो फॉलो करता है अपने उस फ्रेंड को, यानी कि वो जो लड़की थी जो कचरा चुन रही थी उसको फॉलो करता है थ्रू द क्राउडेड स्ट्रीट, यानी कि जो भीड़ भाड़ वाली जो गली है उस गली से होकर के उसके थ्रू वो उसको फॉलो करता है टू अ बिग बिल्डिंग। तो फॉलो करता करता कहाँ जाता है? बिग बिल्डिंग पे जाता है। तो ये हमें सीखने को मिलेगा। कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। बिहाइंड द बिल्डिंग, बिल्डिंग के पीछे there is a big garbage bin. तो उस बिल्डिंग पे वो जाता है, उस बिल्डिंग के पीछे बहुत बड़ा गार्बेज बिन है, यानी कि एक कचरा रखने का जो डब्बा होता है ना, जो बिन होता है, जैसे डस्टबिन कहते हैं, तो ऐसे बहुत बड़ा बिन है वहां पर। Velu wonders why they are there at all. Wonder का मतलब होता है सरप्राइज होना, वॉन्डर। सो वेलू बहुत ही सरप्राइज्ड हो जाता है कि why they are there at all, कि वो लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, उस गार्बेज बिन के पास क्या कर रहे हैं। तो ये सब चीजें आपको इस सेकेंड पार्ट में देखने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं। He caught up with the girl, पहले यहीं तक देख लेते हैं। He caught up with the girl, यहां देख रहे हैं आप catch up with, catch up with का इस्तेमाल होता है। मान लीजिए कि कोई आपसे तेज चल रहा है और आप ठीक चलते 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 उसको पकड़ लेते, उसके साथ चलने लगते। It means you have caught up with that person. चाहे आप पढ़ाई में किसी को कैचअप कर लें या वाकई फिजिकली आप उसको कैचअप कर लें, तो फिजिकली यहां पर किया है तो कैचअप विद, तो समझ में आ गया। तो यानी कि उसको पकड़ लिया उसने। He catch up, sorry he caught up with the girl, यानी कि लड़की ज्यादा आगे थी उसको उसने पकड़ लिया, मतलब साथ चलने लगे। अब as she was leaving the station, जैसा कि वो स्टेशन को छोड़कर जा रही थी तो इसने उसको पकड़ लिया। When they got to the road, जब वे लोग रोड पर पहुंचे, पास्ट एंड डेफिनेट टेंस है। Velu found that the vehicles kept coming, Velu ने पाया कि जो व्हीकल्स थे, जो गाड़ियां थी, केप्ट कमिंग, केप्ट के बाद आईएनजी है, कीप से बना केप्ट, इसका मतलब है कि काम कंटिन्यू है। जैसे मैं बोलूं कि you know she kept crying, वो तो रोती रही रोती रही। ही केप्ट लाफिंग, वो तो हंसता रहा। उसी तरीके से है कि व्हीकल्स केप्ट कमिंग, गाड़ियां तो भाई आती रही आती रही। या हम ऑन भी लगा सकते थे, kept on coming. And never stop, वो कभी रुकी ही नहीं फॉर एनी वन, यानी कि जो गाड़ियां थी किसी के लिए रुकी नहीं, चलती रही चलती रही। उसने पाया, वेलू ने पाया। Smoke and dust flew at him from all sides. अब जो धुआं था, गाड़ियों का धुआं, जो धूल मिट्टी उड़ रहे थे, तो फ्लू उड़े एट हिम, उस पर आकर के आए, मतलब उड़कर उस पर आए, फ्रॉम ऑल द साइड्स, चारों तरफ से, हर साइड से धुआं धूल उड़कर उस पर आए। फिर कॉमा करके लिखा है कि मेकिंग हिज हेड स्पिन, अब यहाँ पर ये जो डाला है मेकिंग his head spin, कि ये करते हुए, आपने प्रेजेंट पार्टिसिपल पढ़ा होगा तो प्रेजेंट पार्टिसिपल है कि उसके सर को घुमाते हुए, कहने का मतलब है कि इतना धूल धुआँ आया कि उसका सर स्पिन करने लगा, घूमने लगा, मतलब feeling dizzy, he started feeling dizzy, ये वाली फीलिंग है। They had to wait for a long time, देखो हैड टू का इस्तेमाल हुआ है दोस्तों, हैड टू, मुझे जाना पड़ा, आई हैड टू गो, मुझे कपड़े धोने पड़े, I had to wash clothes. उसी तरीके से they had to wait, उन्हें इंतजार करना पड़ा फॉर अ लॉन्ग टाइम, लंबे समय तक के लिए, before they could find a gap, यानी कि एक कोई भी, अब गाड़ियाँ चल रही हैं, तो एक गैप चाहिए ना भाई कि हम यहाँ से गुजर जाएँ, तो उस गैप को पाने के लिए, कि इससे पहले कि वो गैप पा पाते, पा सकते, उनको इंतजार करना पड़ा टू रन थ्रू, ताकि ऐसे रन थ्रू हो जाए, यानी कि भाग जाए, उस गैप में से निकल जाए, समझ रहे हैं? तो ये हो गया कि इतनी गाड़ियाँ चल रही थी कि उन्हें इंतजार करना पड़ा। Velu kept hesitating and the girl finally dragged him to the other side. अब जब उन्हें हल्का सा गैप मिला, गाड़ियाँ चल रही, जूम जूम गाड़ियाँ चल रही है, उन्हें हल्का सा गैप मिला तो लड़की तो निकल गई, ऐसे निकली, और वेलू अभी भी हेजिटेट कर रहा था कि कैसे पार करूँ। लड़की ने उसे पकड़ा, उसे ड्रैग किया, खींचा और उसे दूसरी तरफ ले गई। What do you think you are doing, अब ये ऐसे कहा जाता है what do you think you are doing, कहने का मतलब है कोई कुछ कर रहा है तो हम गुस्से में कहते हैं what do you think you are doing, तुम्हें क्या लगता है तुम क्या कर रहे हो यहाँ पर, what do you think you are doing. कोई कुछ कर रहा है तो नाराज होकर बोलने का एक तरीका है। What do you think you are doing, इसकी जगह भी कह सकते थे what the hell are you doing, what the F are you doing, कई तरीके हैं। एनीवेज, एफ मतलब ओके, ग्रेजिंग काउस मतलब गाय चरा रहे हो, इस तरीके से बोला गया। If you stand around in the middle of the road, if you stand around, अगर तुम इस तरीके से खड़े रहो in the middle of the road, यानी कि रोड पर, रोड के बीच में, लाइक that, इस तरीके से, you will be चटनी, तुम चटनी बन जाओगे। चटनी मतलब you will be crushed, you will, you know, the car will और व्हीकल्स will run over you, तुम्हें कुचल के चले जाएँगे। Velu's heart was still beating fast, Velu का जो दिल था वो अभी भी तेज धड़क रहा था, तो बीटिंग फास्ट स्पोकन इंग्लिश में यूज कर सकते हो, my heart is beating fast. He looked back at central station, पीछे उसने देखा सेंट्रल स्टेशन पर, and the traffic speeding by, जो ट्रैफिक था वो एकदम स्पीडिंग बाई, बाई का मतलब वहाँ से स्पीड में ट्रैफिक जो है वो काफी गुजर रहा था। How had they manage to come through that, how had they manage to come through that. देखिए मैनेज टू का इस्तेमाल हम तभी करते हैं जब आप किसी काम को करने में सफल हो गए पर बहुत मुश्किल से हुए, तो मैनेज टू। तो manage to come through that, उस ट्रैफिक से निकल करके आ गए वो किसी भी तरीके से, तो वहीं पर कहा जा रहा है कि हाउ हैड दे मैनेज, कैसे उन्होंने मैनेज किया था बाहर आने के लिए ट्रैफिक से। They walked along the side of the road, वो रोड के अलोंग यानी कि रोड के सहारे सहारे चलते रहे, अंडर सम Under some huge sign boards अब आप रोड के किनारे चल रहे हो और बहुत बड़े बड़े होर्डिंग्स लगे हैं, साइन बोर्ड्स लगे हैं, तो वो कह रहा है उसके नीचे से गुजर रहे थे। Velu looked up at the picture, तो साइन बोर्ड पे जो भी पिक्चर्स थे वेलू ने लुक्ड अप, ऊपर देखा, looked up at the picture, तो पिक्चर पर देखा, banians, car tyres, pens, a woman holding a box. तो उस पिक्चर्स पे क्या क्या था? बनियान का फोटो था, कार के टायर्स थे उसका फोटो था, कुछ पेन्स थे और एक औरत, वुमेन, फिर यहाँ लिखा है होल्डिंग अ बॉक्स, एक औरत थी होल्डिंग अ बॉक्स, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल, एक बॉक्स को पकड़े हुए एक औरत थी। The writing was all in English, जो राइटिंग था यानी कि जो लिखावट थी वो English में थी। So he did not know what it meant, he did not know, उसे नहीं पता था, what it meant. ये जो सेंटेंस देख रहे हैं ना, what it meant, इसी को बोलते हैं क्लॉज। ये है आपका नाउन क्लॉज। जैसे I don't know dash dash dash, तो I don't know what, उस व्हाट की जगह मैं कोई एक नाउन भी दे सकता हूँ एक वर्ड का, और एक पूरा का पूरा क्लॉज भी दे सकता हूँ। तो ही डिडंट नो, उसे नहीं पता था what it meant, कि इसका क्या मतलब था जो वहां पर लिखा हुआ था। ठीक है, आगे देखिए, the girl turned on to a wide bridge. Turn on to a wide bridge का मतलब है कि अब वो बड़े ब्रिज पर चली गई। And walked up, हाँ, turned on to a wide bridge and walk up. अच्छा, वॉक्ड अप, वॉक्ड अप का मतलब है कि उसने वॉक किया उसके ऊपर। Velu stopped and peeped over the railing. अब जो वेलू था स्टॉप्ड, रुक गया, and peeped over the railing, जो रेलिंग है उस ब्रिज की जो रेलिंग है ऐसे करके वो झांक रहा है। तो पीप मतलब झांकना होता है, peeped over the railing. Under him, उसके नीचे, the road ran into the city. अब वो उस ब्रिज पर है और रेलिंग से ऐसे झांक रहा है तो नीचे देख रहा है अरे यार, मतलब जो रोड है वो एकदम सिटी तक जा रहा है। वो बात कही गई है कि ध्यान से देखिए, अंडर हिम, उसके नीचे, the road ran into the city. Actually run into क्या होता है? रन इनटू का मतलब होता है टकराना। You know, अब मैं बोलूँ कि you know my bike ran into, ran into a tree, एक ट्री से टकरा गया। तो उसी तरीके से जो रोड है रैन इनटू द सिटी, वो रोड जाकर के सिटी में मिल गया। तो ये आपको समझना पड़ेगा। मतलब इस तरह की किताबों में आपको फ्रेजल वर्ब्स, कुछ इडियम्स, कुछ क्लॉजेस तो मिलते मिलते हैं। In the distance he could see huge building. In the distance यानी कि काफी दूरी पर, ही कुड सी, वो देख पा रहे थे, huge buildings and towers and more roads. तो बड़े-बड़े बिल्डिंग्स वो देख पा रहे थे, टावर्स थे बड़े-बड़े और मोर रोड्स, और भी रोड्स थे। See that big building with the wall around it.
अब if you are not careful you will soon be counting bars there. The girl grinned and pointed at huge building. लड़की ग्रिंड, ग्रिंड का मतलब है कि वो मुस्कुराई, ग्रिन का मतलब होता है दांत दिखाना, ऐसे करना। तो the girl grinned and pointed at huge building, एक बड़े बिल्डिंग की तरफ इशारा उसने किया और क्या कहा, सी that big building, उस बड़े बिल्डिंग को देखो, with the wall around it, जिसके चारों तरफ दीवारें हैं। या क्वेश्चन मार्क है, मतलब कि तू देख भी पा रहा है कि नहीं, कहने का तरीका है। If you are not careful, अगर तू केयरफुल नहीं हुआ ना, you will soon be counting bars there, तो जो बड़ा, जो बड़ा सा बिल्डिंग है ना, जिसके चारों तरफ दीवारें हैं, उस, उस बिल्डिंग की तरफ इशारा करके लड़की कह रही कि अगर तू केयरफुल नहीं रहा ना, तो उसी बिल्डिंग में तू बार्स गिनेगा। बार्स मतलब जो सलाखें होती है सलाखें गिनेगा, यानी कि वो बिल्डिंग जरूर जेल रहा होगा। ये एक, एक कहने का अंदाज है। तो अब Velu squinted and read the Tamil sign. तो वेलू ने इस बिल्डिंग की तरफ देखा, स्क्विंटेड। स्क्विंट क्या होता है कि हम ऐसे आंखें कर लेते हैं, हम्म, क्या लिखा है, आंखें ऐसे भींच लेते हैं। स्क्विंट का मतलब ऐसे आंखों को सिकुड़ लेना होता है। अगर स्क्विंटेड आईज है तो ऐसे करके कोई you know भेंगा जो होता है उसको स्क्विंटेड आईज प्रॉब्लम होती है। तो एक तो प्रॉब्लम हो गया, और एक आप ऐसे सिकोड़ लेते हैं आंखों को तो स्क्विंट करते हैं आप। वेलू स्क्विंटेड, उसने आंखों को सिकोड़ा, and read the Tamil sign. Tamil में कुछ था लिखा हुआ था सेंट्रल जेल, यानी कि जो बिल्डिंग था वो सेंट्रल जेल था। Why I haven't done anything wrong, उसने कहा मैंने तो कुछ किया नहीं है, तो मैं क्यों सलाखें गिनूंगा। You don't have to do anything, just don't get caught, that's all. लड़के ने कहा तुझे कुछ करना नहीं, you don't have to do anything. Have to का इस्तेमाल देख रहे हैं, तुझे कुछ नहीं करना है, जस्ट डोंट गेट कॉट, पकड़े मत जाओ। गेट कॉट, कैच मतलब पकड़ना और गेट कॉट मतलब खुद पकड़े जाना। तो छोटी छोटी चीजें नोट कर लिया कीजिए, जैसे कि you will, you will, एक तो you will be caught भी हो सकता है और you will get caught भी हो सकता है कि तुझे पकड़ा जाएगा, यानी कि तू पकड़ा जाएगा, दैट्स ऑल। आगे देखते हैं, what does she mean, इसका मतलब क्या है, इस लड़की कहना क्या चाहती है, पकड़े मत जाओ। वेलू वॉन्डर्ड, वेलू फिर सरप्राइज्ड हो गया। Meanwhile the girl was already heading down the bridge. Meanwhile उसी बीच जब तक ये अपना सरप्राइज्ड था, लड़की जो है ऑलरेडी हेडिंग डाउन, वो नीचे जा रही थी ब्रिज से, with the sack on her shoulder. ये प्रीपोजिशनल फ्रेजेज होते हैं कि with the sack on her shoulder, ये फ्रेज ही तो है ये, यानी कि अपने शोल्डर पर उस बोरे के साथ। तो the girl was heading down the bridge, फिर है with the sack on her shoulder, अपने शोल्डर पे उस बोझे के साथ, उस बोरे के साथ। What was in it, what was in it, इसमें क्या था? He had seen her putting plastic cups into at the station. He had seen her, Velu ने उसको देखा था पुटिंग प्लास्टिक कप्स। अब यहां पर क्या है कि मैंने तुम्हें देखा कुछ करते हुए, तो उसमें आईएनजी लग जाता है। तो seen her putting plastic cups, यानी कि प्लास्टिक कप्स को डालते हुए, इनटू it, इस बोरे में, एट द स्टेशन, स्टेशन पर देखा था। What are you carrying in that bag, तुम इस बैग में क्या ढो रही हो? थिंग्स, बॉटल्स, पेपर्स, वेलू वॉन्डर्ड, वेलू फिर सरप्राइज्ड हो गया, what she was doing with with them, वो क्या कर रही थी उनके साथ। But he felt shy to ask any more question, लेकिन उसे थोड़ी शर्म आई कुछ और भी सवाल पूछने से। तो कुल मिलाकर क्या है कि वेलू अभी भी कंफ्यूज था कि लड़की इस बोरे के अंदर जो प्लास्टिक कप्स जो भी बॉटल्स डाल रही, क्यों डाल रही है, आखिर करना क्या चाहती है। इट वॉज स्टिल मॉर्निंग, अभी भी सुबह ही था, but the sun blasted down on the tar, लेकिन जो सूरज था, ये ब्लास्ट डाउन अच्छा स्टाइल है। शोर हो रहा है तो मैं कुछ देर रुकता हूं, बाहर शोर हो रहा है। एक गाड़ी आती है यहाँ पर, कचरे वाली गाड़ी आती है, you know, तो शोर मचाती है, वो गाना बजाती है, तो मुझे रुकना पड़ेगा। चलिए गाइस देखते हैं कि इट वाज स्टिल मॉर्निंग, अभी भी सुबह का वक्त था, but the sun blasted down on the tar. देखिए ब्लास्टेड डाउन, दो ये सुबह था फिर भी सन जो है ऐसे ब्लास्ट हो रहा था, उसकी रेज ऐसे फैली हुई थी कि ब्लास्ट होकर क्योंकि डाउन ऑन द टार, यानी कि जो रोड है उस पर बिल्कुल समझो कि ब्लास्ट होकर आ गई हो, इस तरीके से सूरज की रोशनी थी। And Velu's bare feet burn, Velu के जो बेयर फीट, जो नंगे जो, जो पैर थे, जो फीट थे, बर्न्ड, वो बर्न हो गए थे, यानी कि जल गए थे। यहाँ बर्न्ड लिखा है, हम बर्न्ट भी कह सकते हैं। It was not like walking on a mud road, ये एक मड रोड जो होता है, जो मिट्टी की सड़क होती है, उस पर वॉक करना नहीं था। It was not like, like what, like walking on a mud road, तो उस पर वॉक करने जैसा नहीं था। He was soaked with the sweat, आप स्पोकन इंग्लिश में भी कह सकते हैं कि he was soaked with the sweat. जैसे मैं पढ़ाते पढ़ाते you know I always remain soaked with the sweat, पसीने से तर बतर हो जाता हूं, उसी तरीके से सोक्ड विद द स्वेट का मतलब है कि पसीने में डूब जाना, एकदम सोक हो जाना। So he was soaked with the sweat, वो पसीने से एकदम तर बितर था। He tried hard to walk in the shade, उसने बड़ी कोशिश की to walk in the shade कि वो छाए में जाए, and keep up with the girl at the same time, तो छाए में जाए साथ ही साथ, एट द सेम टाइम का मतलब है कि उसी वक्त वो लड़की के साथ भी बराबरी में रहे, कहीं पीछे ना छूट जाए, नहीं तो लड़की चली जाएगी, ये है। तो कीप अप विद का इस्तेमाल हुआ है, keep up, I will keep up with you, यहां भी चलता है कीप अप विद, यानी कि बरकरार रखना। और कैच अप विद का मतलब है कि भाग कर पकड़ लेना और वह फिर साथ हो जाना। अब देखिए, she walked really fast, she उस वो काफी तेज चलती थी वो। How far away was the food, भोजन कितना दूर था, एक क्वेश्चन है ये। After almost an hour of walking, comma पे रुकते हैं, ऑलमोस्ट यानी कि लगभग एक घंटे की वॉकिंग के बाद, ऑलमोस्ट का मतलब है कि यूं समझ लो कि एक घंटा, ऑलमोस्ट तब लगाते हैं, तो एक घंटे की वॉकिंग के बाद they stopped in front of a big building, वो रुके इन फ्रंट ऑफ, पूरा प्रेपोजिशन इतना बड़ा है ये, वो एक बड़े बिल्डिंग के पास रुके, उनके सामने रुके। अब है कि श्री राज, राजा राज, राजा राजेश्वरी प्रसन्न कल्याण मंडपम, ऐसा कुछ लिखा हुआ था। रेन, रेड वेलू स्लोली, तो वेलू ने इसको पढ़ा कि ऐसा कुछ लिखा था। A sign with letters made of flowers said, एक साइन था जो लेटर थे वो फ्लावर से बने हुए थे, मेड ऑफ फ्लावर्स कुछ लिखा हुआ था और वो सब फ्लावर से लिखे हुए थे, फ्लावर से बने हुए थे। सेड, तो वो लेटर्स कह रहे थे कि groom JV Vinayagan, Vinayagan, bride Rani, Velu started at the big, यानी कि कोई दूल्हा था, ग्रूम मतलब दूल्हा, वो नाम था इसका, ब्राइड मतलब दुल्हन, उसका नाम रानी था। Velu started at the big cars, Velu अच्छा स्टेयर है, Velu stared at the big cars, बड़ी बड़ी गाड़ियों पे उसने स्टेयर घूरा, पार्क्ड आउटसाइड। अब कार्स के बाद जो देख रहे हैं ना पार्क्ड, इसी को बोलते हैं हम पास्ट पार्टिसिपल फ्रेज। ये कार के बारे में बता रहे हैं कि कौन सी कार, वो कार जो कि पार्क्ड थी आउटसाइड, यानी कि बाहर जो गाड़ियाँ खड़ी थी उस पर जो वेलू है वो स्टेयर करने लगा, यानी कि उसने काफी घूरा। One of the cars had a flower garland, यानी कि वन ऑफ द कार्स, बहुत सारी गाड़ियाँ थी, उनमें से जो एक गाड़ी थी हैड अ फ्लावर गार्लैंड, तो फ्लावर यानी कि फूलों की माला थी, गार्लैंड मतलब माला, and roses taped on on to it, और उस, उस गाड़ी पर रोज टेप थे, यानी कि गुलाब को उसमें टेप किया गया था, लगाया गया था। द गर्ल लुक्ड अराउंड, लड़की ने चारों तरफ देखा, pulled one off, one off quickly, एक उस गुलाब को फटाक से उसने खींचा, and stuck it in her hair, और अपने बाल में खोस लिया। स्टक का मतलब है स्टिक से स्टक बना, तो उसे चिपका लिया, लगा लिया। कम ऑन she said, और उसको कहा come on, are we going to eat here? Velu ने पूछा, वे आस्क्ड वेलू, वेलू ने पूछा कि are we going to eat here, क्या हम यहाँ खाने जा रहे हैं? Looking at the huge hall and the people inside, फिर यहाँ पर आपका प्रेजेंट पार्टिसिपल का इस्तेमाल है। Looking at the huge hall, उस बड़े हॉल को देखते हुए और जो लोग अंदर थे उन सारे लोगों को देखते हुए वेलू ने पूछा are we going to eat here, क्या हम यहाँ खाने जा रहे हैं? अब आगे देखते हैं। होप्स, काश, you know, said the girl, लड़की ने कहा, shaking her thumb under his nose, shaking her thumb, अपने अंगूठे को हिलाते हुए अंडर हिज नोज, कुछ ऐसा कुछ स्टाइल रहा होगा, हम्म, काश ऐसा होता। She led him behind the hall, led him मतलब टेक, टुक हिम, इस तरीके से, लीड मतलब ले जाना होता है, तो वो उसे ले गई बिहाइंड द हॉल, हॉल के पीछे। There was a big garbage bin, वहाँ पर एक बहुत बड़ा गार्बेज बिन था, यानी कि वो कचरे की पेटी थी, वो डब्बा रहा होगा बहुत बड़ा। अब बिन के बाद क्या लिखा है कि ओवरफ्लोइंग विद रबिश। अब ये क्या है ओवरफ्लोइंग, यही सब होते हैं आपके पार्टिसिपल फ्रेजेज होते हैं। इस बिन के बारे में एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है। इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपके पास पार्टिसिपल फ्रेज है, आपके पास एडजेक्टिव क्लॉजेज हैं, आपके पास एपोजिशन है, कई तरीके हैं। तो garbage bin overflowing with rubbish, वो कचरे से ओवरफ्लो हो रहा था।
Two goats were standing on the pile, दो बक, जो बकरियां थी वो खड़ी थी ऑन द पाइल, उस ढेर पर, गार्बेज का जो ढेर था उस पर दो बकरियां खड़ी थी, comma fighting for a banana leaf, एक बनाना के पत्ते के लिए वो फाइट कर रही थी दोनों बकरियां। A cloud of flies buzzed around their legs, और उनके लेग के पास जो क्लाउड ऑफ फ्लाइज, यानी कि फ्लाइज को कहने के लिए, उनके समूह को दिखाने के लिए इसका इस्तेमाल किया गया क्लाउड ऑफ, जैसे group of, pack of, cloud of, ऐसे चलता है। क्लाउड ऑफ फ्लाइज यानी कि मक्खियों का जो झुंड था वो बज भिन भिना रहा था अराउंड देयर लेग्स, उनके लेग के चारों तरफ। There was a rotten smell in the air. Rotten smell का मतलब है वो बदबूदार जो सड़ा हुआ एक स्मेल था, जो कोई खाना सड़ जाता है वो जो स्मेल है वो एयर में था। तो rotten smell in the air. The girl picked up a squashy banana, लड़की ने उठाया, picked up a squashy banana. अगर बनाना पिचक जाए उसको बोलते हैं स्क्वॉश, मतलब पिचकाना, तो स्क्वॉशी का मतलब पिचका हुआ। कोई भी चीज अगर पिचका हुआ हो तो स्क्वॉशी है, और स्क्वॉश अगर आपने कर दिया तो पिचका दिया, ठीक है। The girl picked up a squashy banana and held it, held it out to Velu, तो वो उसने लिया और हेल्ड इट आउट और पकड़ा दिया वेलू को। Here is your food, ये रहा तुम्हारा खाना। वेलू वाज शॉक्ड, वेलू जो था वो बिल्कुल चकित था, शॉक्ड था। Are we going to eat their leftovers, क्या हम उनके जूठन खाने जा रहे हैं? लेफ्ट ओवर का मतलब होता है कि खा पी कर जिसने छोड़ दिया है, जो बच गया है, जो बचा खुचा खाना है वो लेफ्ट ओवर कहलाता है। तो कह रहा है are we going to eat their leftovers, क्या हम उनके बचे खुचे खाना खाने जा रहे हैं? छे। What do you think I am, तुम्हें क्या लगता है मैं क्या हूं? ये भी अच्छा तरीका है कहने का। कोई आपको कुछ ऐसा ट्रीट करे आपको लगे कि मैं ये थोड़ी हूं, तो आप बोलोगे what do you think I am. ये सब रट लिया कीजिए, बहुत अच्छा है। What do you think you are doing here, ये सब। So what do you think I am, तुम्हें क्या लगता है मैं क्या हूं? अ डॉग, क्या मैं कुत्ता हूं? I only take untouched food, I only take untouched food, भैया मैं तो वो खाना खाता हूं जिसे किसी ने छुआ भी ना हो, एकदम अनटच्ड, कोई छेड़छाड़ ना किया हो। हेयर सम मोर, कैच, ये लो कुछ और लो, कैच पकड़ो। She threw him a vada, एक जैसे वड़ा पाव होता है तो वड़ा एक उस, उसको उसकी तरफ फेंका। Velu looked at with distaste, distaste यानी कि अजीब एक नफरत से, अजीब उससे घृणा से उसने देखा उसको। Come on hero, eat it, oh hero खा भी लो इसे। You think I like it, तुम्हें लगता है कि ये मुझे पसंद है? I told you I find you something to eat, I told you, मैंने तुमसे कहा I find you something to eat, कि मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को दूंगी। Don't think I have money to buy food, ये मत सोचो कि मेरे पास पैसे हैं खाने के लिए। For you.
You had better eat what you get. देखो you had better का इस्तेमाल है कि तुम्हारे लिए बेहतर है, you had better तुम्हारे लिए बेहतर है, ईट what you get वही खाओ जो तुम्हें मिलता है। गाइज अगर आप चाहें तो मैं ये चीज़ें पढ़ा भी सकता हूँ, जैसे हैड बेटर वगैरह, अगर आप बोर ना हो तो मैं पढ़ाता हूँ, आप मुझे बताइएगा, मैं पढ़ा ही देता हूँ आपको। हैड बेटर बहुत अच्छा इस्तेमाल होता है इसका। हैड बेटर को मैं तो कहता हूँ मीठी धमकी है, प्यार से मतलब एक धमका भी रहे और एडवाइस भी दे रहे। जैसे मैं बोलूँ कि you had better go from here, मैं तेरे लिए बेहतर होगा यहाँ से चला जा तू। Okay, you had better, you had better leave, leave her alone, तेरे लिए बेहतर होगा कि उसे अकेला छोड़ दे। इसका नेगेटिव भी कर सकते हैं, you had better not, you had better not, you had better not come here again, तेरे लिए अच्छा होगा यहाँ दोबारा मत आ। ये जो बेटर not है ना, इसके बाद आप टू मत लगाइएगा, आपका दिल कह रहा होगा कि टू लगा दो कि you had better not to come, ऐसा नहीं करना है आपको। कई बार दिल ऐसा कहता है ना यार कर देते हैं, ये नहीं करना है। तुम्हारे लिए बेहतर होगा you had better कि मुझसे बात मत करो, you had better not talk to me, ऐसे आपको करना है। तो हैड बेटर का इस्तेमाल है। तो कुछ ऐसा हो जो मुझे लगे कि सिखाने वाला है, मैं आपको सिखाता जाऊंगा। देखिए तो you had, ये हैड का ना शॉर्ट है, वुड का भी शॉर्ट ऐसा ही होता है, यूड, यूड बेटर तुम्हारे लिए बेहतर होगा, ईट what you get वही खाओ, what you get ये आपका नाउन फ्रेज है, what you get जो तुम्हें मिलता है, until you have your own money जब तक तुम्हारे पास तुम्हारे खुद के पैसे ना हो जाए, अनटिल <clears throat> ये भी सिखा दूंगा बाद में, तब तक यही खाओ जो मिल रहा है। वेलू हेजिटेटेड, वेलू थोड़ा सा हेजिटेट हुआ, but his stomach squeezed him again, लेकिन उसके पेट ने फिर उसको मरोड़ दिया, स्क्वीज कर दिया, फिर भूख पैदा कर दिया। He gulped down the banana and vada, उसने फटाफट गल्प डाउन मतलब निगल लिया बनाना और वड़ा को। गल्प अच्छा वर्ड है। His, his stomach felt better immediately, तुरंत उसका, उसके पेट को अच्छा लगा, felt better. He could have eaten at least 10 times more, वो कम से कम 10 टाइम्स मोर, 10 गुना ज़्यादा खा सकता था। But the girl could find only one more banana which she ate herself, लेकिन लड़की को मिल सका सिर्फ एक और बनाना जो उसने खुद खा लिया। Could have आपको सिखा दूं गाइस, देखिए could have का इस्तेमाल है। मैं बोलूं कि I could have saved her, इसका क्या मतलब है? Could have saved her का मतलब है कि मैं उसे बचा सकता था, ऐसे सर्कमस्टांसेस थे, ऐसा सब कुछ था कि मैं उसे बचा लेता, लेकिन नहीं हो सका। तो हम पछताते हुए कहते हैं कि, अ, मैं बोलूं अपने दोस्त को कि यार तू कल मेरे शहर में आया तो तू मेरे घर नहीं आया, तू होटल में ठहरा, तू मेरे घर भी तो ठहर सकता था ना। तो you could have stayed at my home, यानी कि पॉसिबल तो था, तो कोई चीज पास्ट में करना पॉसिबल था तो वहाँ पर हम could have लगाते हैं कि मैं ना उसे थप्पड़ मार सकता था, यानी कि मार ही दिया होता, समझ लो। I could have slapped, slapped him, I could have slapped him, ये होता है could have का इस्तेमाल। ओके, और कुछ था इसके अंदर? एक अंटिल था। अंटिल हमेशा टाइम को दिखाता है, जैसे कि, um, I will not purchase any laptop, मैं लैपटॉप नहीं खरीदूँगा until I, until I earn a lot of money. अब अंटिल I earn का क्या मतलब है? अंटिल I earn ये टाइम को दिखाता है, उस वक्त तक मैं लैपटॉप नहीं खरीदूँगा भैया, अभी मैं यहाँ पर हूँ और मैं लैपटॉप उस वक्त तक नहीं खरीदूँगा जब तक मैं अच्छा ना कमाऊं, जब तक मैं पैसे ना कमाऊं, यानी कि जिस मोमेंट पे मैं पैसे कमाऊँगा मैं लैपटॉप खरीद लूँगा। तो ये टाइम ड्यूरेशन को दिखाता है। एक और देख लीजिए, जैसे, um, you should not go from here, तुम्हें यहाँ से नहीं जाना चाहिए until your girlfriend comes back, comes back, यानी कि आपकी गर्लफ्रेंड कहीं गई है और कोई कह रहा है कि देख यार तू जा मत, इंतजार कर रहा है तो थोड़ा और कर, तो तब तक मत जा जब तक वो आ ना जाए, यानी कि तू वो स्पैन ऑफ टाइम, वो तू रुका रहे, उस वक्त तक रुका रहे जब तक वो आ ना जाए। तो अंटिल टाइम को दिखाता है। अनलेस ऐसा नहीं, अनलेस तो कंडीशन को दिखाता है कि अगर तुम मुस्कुराओगे नहीं तो मैं खाऊँगा नहीं, you know, unless you smile I will not eat, वो कंडीशन को दिखाता है। चलिए गाइस आगे देखते हैं। It's too early, ये बहुत जल्दी है। They have only eaten tiffin, they have, they have only eaten tiffin, उन्होंने सिर्फ टिफिन खाया है। If you are still hungry, अगर तुम अभी भी भूखे हो, you will have to wait for them to finish lunch. कहने का मतलब है कि जो लोग उस हॉल में थे, लोग तो हॉल के पीछे उस कचरे के डब्बे के पास थे, तो ये लोग आपस में बात कर रहे हैं कि इट्स टू अर्ली, बहुत जल्दी है अभी तो, उन्होंने अभी बस अपना टिफिन जो लंच टाइप है वही खत्म किया है। You are still hungry, if you are still hungry, अगर तुम अभी भी भूखे हो, comma, you will have to wait, तुम्हें इंतजार करना पड़ेगा। Will have to का इस्तेमाल है फॉर देम, उनके लिए, टू फिनिश लंच, कि वो अपना लंच को ढंग से फिनिश करे। अच्छा अभी तो सिर्फ टिफिन खाया है, तो टिफिन यहाँ पर टिफिन का मतलब है कि you know हल्का खाना खाया है, अभी पूरा लंच करने दो। You can wait if you want, अगर तुम चाहते हो थोड़ा वेट करो। I have to work, मुझे काम करना है। I am going, मैं जा रही हूँ। देखिए have to, had to, will have to का बेहतरीन इस्तेमाल है। थोड़ा सा आपको समझा ही देता हूँ, मुझे लगता है कि मुझे इसका एक और पार्ट बनाना पड़ेगा, वीडियो जो है वो बड़ा होता जा रहा है।
गाइस अगर आप बिगनर्स हैं तो have to, has to, had to और will have to, ये तो भैया आपको चाहिए ही चाहिए। ओके, आगे और भी need to, about to, how to, use to, would, बहुत सारे तरीके हैं। ओके, जैसे कि एक एक एग्जांपल देखिए कि मुझे किसी काम को करना है, जैसे मुझे यार आज बैंक जाना है तो I have to go to bank, मुझे बैंक जाना है, I have to go to bank. Okay, मुझे कपड़े धोने हैं, I have to wash clothes. ठीक है, have to एक और चीज दिखाता है कि मुझे ये काम करना पड़ता है, मतलब मेरी रूटीन सी बन गई है, मजबूर ये करना पड़ता है। जैसे I have to cook food every day, मुझे हर रोज खाना पकाना पड़ता है। तो आपको ना बंदे के एक्सप्रेशन से और बातों के बैकग्राउंड से पता चलेगा कि उसे अभी कुछ करना है या उसे हर रोज करना पड़ता है। ठीक है जी। उसी प्रकार थर्ड पर्सन के लिए हैज टू हो गया, जैसे कि she has to go to village, उसे गांव जाना है। She has to go to village, उसे गांव जाना है। उसे कपड़े धोने पड़ते हैं, she has to wash clothes, उसे कपड़े धोने पड़ते हैं। उसी तरीके से हैड टू बना, ये पास्ट को डिनोट करता है कि कोई काम करना पड़ा, मुझे वहां जाना पड़ा, I had to go there, या मुझे वहां जाना था, जैसे मुझे उससे मिलना था, ये भी दो चीज को दिखाता है। एक minute, I had to meet him, मुझे उससे मिलना था। उसी तरीके से आता है आपका फ्यूचर के अंदर will have to, ये सबके साथ will have to लगता है कि देख भाई तुझे तो यहाँ रुकना पड़ेगा, you will have to stay here, यहाँ ठहरना पड़ेगा। ओके, तुम्हें यहाँ प-, यहाँ सोना पड़ेगा, you will have to sleep here, तुम्हें यहाँ पर सोना पड़ेगा। ये सबके साथ आता है। चलिए फटाफट खत्म करते हैं guys. Okay, she picked up a couple of bottles, उसने अ कपल ऑफ कुछ दो तीन बॉटल्स को पिकअप किए फ्रॉम the हिप, उस, उस ढेर से, and threw it into her sack, अपने बोरे में फेंका। Then she walked off. Walk off का मतलब है कि वहां से खिसक गई, निकल गई, वॉक ऑफ हो गई। वेलू पैनिक्ड, वेलू, वेलू थोड़ा सा टेंशन में आ गया, नर्वस हो गया, पैनिक हो गया। ही रियलाइज्ड, उसने महसूस किया that if the girl left him, कि अगर लड़की ने उसे छोड़ दिया, ही हैड नो आइडिया, उसे कुछ पता ही नहीं है वेयर he was, वो कहाँ था, एंड what to do, और क्या करना है। It was better to stick to her, भैया ये तो बेहतर होगा कि इसके साथ चिपक कर रहो। Stick to, I will stick to you, मैं तेरे साथ ही रहूंगा, कहीं नहीं जाऊंगा। I will stick to you, Fevikwik हूं, ये Fevicol. She seemed to know her way around, she seemed, उसको पता था, मतलब शी, अब मैं सब समझाता हूं आपको सीम का। She seemed to know her way around, कि उसे तो पता था, ऐसा लगता था कि उसे मालूम है कि उसका रास्ता कहाँ है। He ran after her again, फिर वो उसके पीछे भागा। हे, ही कॉल्ड, उसने पुकारा। He did not even know, उसे यहाँ तक पता भी नहीं था the girl's name, लड़की का नाम भी पता नहीं था। Hey, what is your name, तुम्हारा नाम क्या है। He asked hurrying behind her, he asked, उसने पूछा, हरिंग, हरी करते हुए, जल्दीबाजी मचाते हुए, बिहाइंड हर, उसके पीछे।
She stopped, वो रुकी एंड टर्न्ड अराउंड और पीछे घूमी। ओहो, so you have been following me around, तुम मेरा पीछा कर रहे हो। हैव बीन का मतलब है कि करते आ रहे हो तो कर रहे हो। Without even knowing my name, बिना मेरा नाम जाने। जया, यानी कि जया नाम है मेरा। I am not following you, मैं तुम्हें फॉलो नहीं कर रहा हूँ। व्हाट देन, फिर क्या है? हु गॉट यू फूड, तुम्हें खाना किसने खिलाया? हु गॉट यू फूड, यहाँ गॉट क्यों लगा? हु गॉट यू फूड, दिलाना। Please get me some chocolate, मुझे चॉकलेट दिला दो ना। I will get you some chocolate, मैं तुम्हें चॉकलेट दिलाऊंगा। तो हु गॉट यू फूड, तुम्हें खाना किसने दिया? Can I come with you, क्या मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ? वेयर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रही हो? कम इफ यू वांट, अगर तुम चाहते हो तो आ जाओ। दिस बैग इज फुल, ये तो बैग फुल है। I have to go home, मुझे घर जाना है। टू गेट अनदर वन, दूसरा लाने के लिए। सो गाइस देखिए वीडियो तो भैया बड़ा हो चुका है, एक हिस्सा और बचा है, तो मुझे लगता है मुझे एक वीडियो और बनाना चाहिए। पार्ट थर्ड है, देख लेते हैं कितने पेज का है। अभी है, बड़ा है बॉस, क्या करूँ इसी में ख़त्म कर दूँ क्या? गाइज मुझे लगता है मुझे एक और एक छोटा सा वीडियो बनाना चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो हो गया, एडिट करने में हालत ख़राब हो जाती है। चलिए गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में। चलते हैं, take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.